तो क्या जूमी फिल्म स्टार्स अपनी मूवी को प्रमोट करने के लिए कपिल शर्मा में आते हैं, क्या उनकी मूवी फ्लॉप हो जाती हैं? वेल यह हम बिल्कुल भी नहीं कह रहे हैं, बट के आर के का जी हां, कमाल आर खान, जो अपने आपको एक बहुत बड़ा फिल्म क्रिटिक बताते हैं, उनका यही कहना है, उन्होंने तो यह भी कहा है, कि कपिल शर्मा शो अक्चली में बॉलिवुड के लिए पनौती है, सो ऐ इसी बात उन्होंने क्यों कही है, वेल यह सब जाने से पहले, और डीटेल में जाने से पहले, हलो, I am Reesham, and you are watching DnP, firstly, welcome back to our channel, in case अगर अब यह तक आपने हमारे चानल DnP को सब्सक्राइब नहीं किया, then what you waiting for, please कर ले, thank you, well, like I said, कि कमाल आर खान ने कुछ बड़े-बड़ शो में प्रमोट करने के ले आता है, तो ऐसा बहुत-बड़ देखा गया है, कि उनकी पर्टिकॉलर फिल्म फ्लॉप हो जाती है, उनोंने पठान का और कश्मीर फाइल्स का जो है, इक्जामपल भी दिया है, उनका कहना है, कि जैसे शारुख खान पठान को प्रमोट करने क के ले कपिल शर्मा में इस बांड नहीं आए, और जैसे कि हम रिजल्स देख सकते हैं, कि पठान एक बहुत-बड़ी सूपर हिट ब्लॉपबस्टर हो गई है, साथ-साथ अगर कश्मीर फाइल्स की भी बात करें, तो उनके भी जो अनुपम खेर हो, या फिर उनके डारेक् इतनी जादा ब्लॉपबस्टर हुई है, और हिट हुई है, बट उनों ने ये बात एकदम से क्यों कहीं, बेल, लेट मी टेल यू, ये उनोंने ट्वीट इसले करा है, क्योंकि अभी जो है, खबरे आ रही है, कि अक्षे कुमार, जो उनकी पटिकुलर फिल्म है, सेल्फी, इम्रान हाश्मी, नुष्रद बरुच और डाइना पेंटी के साथ, जो उनकी पटिकुलर फिल्म आ रही है, सेल्फी, वो उस पटिकुलर फिल्म को कपिल शर्मा शो में प्रमोर्ट करने नहीं आ रहे हैं, जी हां, वैल, तस काइंड अफ शॉकिंग, बिकुस वी नो फॉर अब ही तक वो शो में नहीं आए हैं, कोई प्रोमो भी नहीं आया है, तो अब यह साफ साफ लो को लग रहा है कि अक्षी कुमार इस बार अपनी फिल्म को प्रमोट करने कपिल शर्मा शो में नहीं आ रहे हैं, जो हमेशा आते हैं, जी हां, वैल, वी नो फॉर फॉर अफ़ कि आक्षिक हुमार की एक साल में बहुत सी फिल्में आती है और उन्हें बार-बार जी हा बार-बार कपिल spvy शर्मा शो में देखा भी गया है बट इस बार जब ऐसा नहीं हो रहा है तो लोगों को लग रहे है कि शायद जी हाँ शायद ऐसा हो सकता है कि अक्षे भी ये सोच रहे हो कि अगर वो इस फिल्म को कपिल शर्मा शो में प्रमोट करने आए तो ये फिल्म भी उनकी फ्लॉप हो जाए क्योंकि ये जो चीज है जो पॉइंट आट करी है वो कमाल आर खान ने की है तो ये आपको दी लगता है और ये अगर कोई भी प्रिकुलर सेलिबरिटी अपनी फिल्म को कपिल शर्मा शो में प्रमोट करने आता है तो वो फिल्म फ्लॉप हो जाती है जैसे कि कमाल आर खान ने पठान और चाश्मीर फाइल्स का जो एक्जामब्ल दिया आप इस चीज से कितना अग्री करते हैं और कितना नहीं करते हैं I would really want to know your check in the comment down below and क्याव आर के रिलेले टेन्मेन अगर आबका हमान आचका कंटने और वीडियो पसनाया then please not forget to like, share and subscribe to DNP. You can also follow us on Facebook, Twitter, Instagram. Keep loving us, keep showering your love, stay safe and keep watching DNP.